एक व्यक्ति पेंसिल से कुछ लिख रहा था। उसका बेटा उसके पास आया और पूछा, पापा, आप क्या लिख रहे हो? व्यक्ति ने मुस्कुराते हुए कहा, बेटा, मेरे लिखने से भी अधिक महत्वपूर्ण यह पेंसिल है जिससे मैं लिख रहा हूँ। बेटा, बड़े होकर एक पेंसिल की तरह बनना। बच्चा आश्चर्यचकित होकर पिता को देखने लगा और फिर पेंसिल को देखने लगा। बच्चे को कुछ समझ में नहीं आया तो बच्चा पिता से पूछने लगा, पापा, इस पेंसिल में ऐसी क्या खास बात है जिसके कारण आप मुझसे कह रहे हो कि मैं इसकी तरह बनूं? व्यक्ति ने कहा, इस पेंसिल में पाँच ऐसी बातें हैं जिसे अगर तुम अपना लोगे तो बहुत ही अच्छे इंसान बन जाओगे। फर्स्ट है बेटा, तुम दुनिया में चाहे कितने भी बड़े इंसान बन जाओ, चाहे कितनी ही सफलता प्राप्त करो, लेकिन यह ना भूलो कि कोई है जो तुम्हें संभाल रहा है और तुम्हें इस काबिल बना रहा है, और वह है मालिक। इसलिए तुम कभी भी अपने आप को सर्वश्रेष्ठ समझकर कभी भी घमंड नहीं करना। याद रखना, तुम्हारे ऊपर भी किसी का हाथ है। नेक्स्ट, लिखते लिखते जब इस पेंसिल की नोक छोटी होती है या पेंसिल की नोक टूट जाती है तो इसे शार्पनर द्वारा शार्प किया जाता है। भले ही यह थोड़ी सी तकलीफ़ देने वाली चीज़ हो, लेकिन यह फिर से तेज हो जाती है और यह फिर से लिखना शुरू कर देती है। तुम्हें यह सीख लेनी चाहिए कि इंसान की ज़िंदगी में भले ही दुख आए या भले ही उसे असफलता मिले, इससे उसे हारना या निराश नहीं होना चाहिए, बल्कि उस दुख से निकलने की और असफलता को सफलता में बदलने की कोशिश हमेशा करनी चाहिए। थर्ड, जब हम पेंसिल से कुछ लिखते हैं, अगर वह गलत हो जाए तो हम उसे रबड़ से मिटा भी सकते हैं। इसमें तुम्हें याद रखना है कि अगर तुमसे कोई गलती हो जाए तो तुम उस गलती को तुरंत सुधार लो, क्योंकि गलती को सुधारना कोई गलती नहीं है। नेक्स्ट, पेंसिल के ऊपर का जो लकड़ी का हिस्सा होता है उसका कोई महत्व नहीं होता है। महत्व है तो लकड़ी के अंदर काले ग्रेफाइट वाले हिस्से का। इसलिए हमेशा याद रखो, तुम्हारे शरीर का कोई महत्व नहीं है, तो महत्व है तो सिर्फ तुम्हारी आत्मा, अंतरात्मा का।
नेक्स्ट, जब पेंसिल कुछ लिखती है तो वह कागज़ पर कुछ छाप छोड़ जाती है जो लंबे समय तक कागज़ पर देखी जा सकती है। तो तुम भी यह ध्यान रखो कि तुम जो भी करोगे उसकी छाप तुम्हारे बाद बाकी रहेगी। अब यह तुम पर निर्भर करता है कि तुम अपनी कैसी छाप छोड़ना चाहते हो। कोई भी कार्य करने से पहले दो बार सोच ले कि कहीं आप कुछ गलत तो नहीं कर रहे हैं। आशा करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो से आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइए एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। Thank you.